Welcome to codeTonight. Today's topic is fundamentals of javascript part 4 objects. Lesson को स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ बताना चाहूँगा। इस लाइन को हम कह सकते हैं कि x में एक नंबर सेव है, हम कह सकते हैं कि x की डाटा टाइप नंबर है। ये बातें तो आपको पता है, लेकिन हम एक चीज़ और भी कह सकते हैं कि x एक नंबर है। क्यों ऐसा क्यों कह सकते हैं? नंबर तो ये है और ये तो वेरिएबल का नाम है जिसके अंदर नंबर सेव है, तो हम ऐसा कैसे कह सकते हैं कि x एक नंबर है? वो हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि x की वैल्यू में एक नंबर सेव है। इस लाइन के रन होने के बाद हम आगे अपने कोड में जहाँ पर भी x लिखेंगे वो बिल्कुल ऐसे ही होगा जैसे वहाँ पर एक नंबर लिखा हुआ है, ये वाला, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियोस में ही बताया है। तो हम तीनों तरह से कह सकते हैं, इसमें कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। और सिर्फ नंबर्स के लिए नहीं कह सकते ये तीन बातें, किसी भी डाटा टाइप के लिए ये बातें कह सकते हैं। यहाँ पर कुछ वेरिएबल्स गिवन है और उनको उनके वैल्यूज़ असाइन है। वेरिएबल के नेम्स और वैल्यूज़ को देखा जाए तो ये पता लगता है कि ये दो पर्सनस के बारे में कुछ डाटा है, लेकिन ये डाटा अनऑर्गेनाइज फॉर्म में है। हमारी कोशिश ये होती है कि हम अपने कोड में डाटा को हाईली ऑर्गेनाइज फॉर्म में रखें। यहाँ पर तो दो पर्सनस के बारे में ज़रा सा डाटा है, लेकिन सपोज़ करेंगे ये दो नहीं हज़ार पर्सनस होते तो हमें हज़ारों पर्सनस के बारे में हज़ार वेरिएबल्स डिफाइन करना पड़ता है और उनको उनकी वैल्यूज़ असाइन करनी पड़ती। तो इस तरह हमारा कोड हाईली अनऑर्गेनाइज हो जाता और बहुत ज़्यादा मिक्स हो जाता। तो हम अपने कोड में डाटा को ऑर्गेनाइज रखने के लिए objects का यूज़ करते हैं। इस एग्जाम्पल में objects कैसे यूज़ होंगे कि हर पर्सन के डाटा के लिए एक अलग सिंगल ऑब्जेक्ट बनेगा। दो पर्सन है हमारे पास इस एग्जाम्पल में, तो दो objects बनेंगे इन पर्सन्स के डाटा के लिए। जिस तरह स्ट्रिंग्स, नंबर्स और अनोनिमस फंक्शंस को हम वेरिएबल्स में सेव कर सकते हैं, इसी तरह हम वेरिएबल्स में objects को भी सेव कर सकते हैं। पर्सन वन के अंदर भी एक ऑब्जेक्ट सेव है, पर्सन टू के अंदर भी एक ऑब्जेक्ट सेव है। पर्सन वन की डाटा टाइप भी ऑब्जेक्ट है, पर्सन टू की डाटा टाइप भी ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट हम इन कर्ली ब्रेसेस को कह रहे हैं। इन कर्ली ब्रेसेस के बीच में हम जो कुछ लिख रहे हैं वो उस ऑब्जेक्ट का हिस्सा है। यहाँ पर यह बात भी याद रहे कि फंक्शन के ब्लॉक ऑफ कोड में जो कर्ली ब्रेसेस हमने देखे थे उनका इन कर्ली ब्रेसेस के साथ कोई वास्ता नहीं है, कोई सिमिलैरिटी नहीं है। वो फंक्शन के ब्लॉक ऑफ कोड के कर्ली ब्रेसेस थे और ये ऑब्जेक्ट के हैं। फंक्शंस वाली वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि कर्ली ब्रेसेस को हम ब्लॉक ऑफ कोड कहते हैं और ब्लॉक ऑफ कोड के अंदर अगर हम किसी वेरिएबल को डिफ़ाइन करते हैं तो उस वेरिएबल को हम उस ब्लॉक ऑफ कोड से बाहर यूज़ नहीं कर सकते, हमें एरर मिलता है स्कोप की प्रॉब्लम की वजह से। वो बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन ऑब्जेक्ट के कर्ली ब्रेसेस को ना तो हम ब्लॉक ऑफ कोड कहते हैं और ना ऐसी कोई रेस्ट्रिक्शन होती है कि हम ऑब्जेक्ट के कर्ली ब्रेसेस के अंदर जिन वेरिएबल्स को डिफ़ाइन करें तो उस ऑब्जेक्ट के कर्ली ब्रेसेस के बाहर उस वेरिएबल्स को यूज़ ना कर सकें। ऐसा कुछ नहीं होता ऑब्जेक्ट के अंदर। पर्सन वन और पर्सन टू ऑब्जेक्ट के अंदर तीन तीन वेरिएबल्स डिफाइन है। जब हम ऑब्जेक्ट के अंदर वेरिएबल्स को डिफ़ाइन करते हैं तो उनके साथ लेट नहीं लगाते और इज इक्वल्स के साइन की जगह हम कॉलन लगाते हैं। और एक वेरिएबल को वैल्यू असाइन करने के बाद दूसरे वेरिएबल को डिफ़ाइन करने से पहले हम उन दोनों के बीच में कॉमा लगाते हैं।
आप ये सोच रहे होंगे कि नेम को भी हमने दो बार डिफ़ाइन किया है, एज को भी दो बार डिफ़ाइन किया है, फेव कलर को भी दो बार डिफ़ाइन किया है, तो हमें एरर क्यों नहीं मिलेगा? ये मैं आपको बाद में समझाता हूँ। पहले आप ये समझ लें कि किसी ऑब्जेक्ट के कर्ली ब्रेसेस के अंदर अगर हम वेरिएबल्स को डिफ़ाइन करते हैं तो उसे वेरिएबल नहीं कहते, उसे प्रॉपर्टी कहते हैं। तो नेम भी एक प्रॉपर्टी है, एज भी प्रॉपर्टी है, फेव कलर भी प्रॉपर्टी है। अब अगर मैं चाहता हूँ कि पर्सन वन की नेम प्रॉपर्टी को यूज़ करूँ, फॉर एग्जांपल मैंने पर्सन वन की नेम प्रॉपर्टी को कंसोल डॉट लॉग करवाना है, तो क्या मैं ये लिखूँगा कंसोल डॉट लॉग नेम? नहीं, क्योंकि नेम तो पर्सन वन के अंदर भी है, पर्सन टू के अंदर भी है, तो हमें ऑब्जेक्ट के रेफरेंस के साथ प्रॉपर्टी की बात करनी पड़ती है। किसी भी प्रॉपर्टी को यूज़ करेंगे तो उस प्रॉपर्टी के ऑब्जेक्ट के रेफरेंस के साथ उस प्रॉपर्टी को यूज़ करेंगे। तो मुझे लिखना पड़ेगा person one dot name. Dot का मतलब होता है किसी ऑब्जेक्ट के अंदर। पर्सन वन ऑब्जेक्ट के अंदर हम नेम प्रॉपर्टी को कंसोल डॉट लॉग करवा रहे हैं, तो कंसोल में हमें कैलकुलेटेड वैल्यू क्या मिलेगी? आदिल। अब आपको ये भी क्लियर हो जाएगा कि हम हर प्रॉपर्टी को उसके ऑब्जेक्ट के रेफरेंस के साथ यूज़ करते हैं। तो हमारे पास जितने भी objects हों, अगर उन objects के अंदर हमने प्रॉपर्टी का सेम नाम रखा है, जैसे यहाँ पर नेम डिफाइन है, यहाँ पर भी नेम डिफाइन है, एज डिफाइन है, यहाँ पर भी एज डिफाइन है, तो हमें एरर नहीं मिलेगा। ये बात तो ऑब्वियस है कि प्रॉपर्टी के अंदर हम कुछ भी सेव कर सकते हैं, चाहे वो नंबर हो, स्ट्रिंग हो या अनोनिमस फंक्शन हो। कैट ऑब्जेक्ट है, नेम प्रॉपर्टी के अंदर सेव की है मैंने एक स्ट्रिंग, एज प्रॉपर्टी के अंदर सेव है नंबर, मियाओ प्रॉपर्टी के अंदर सेव है अनोनिमस फंक्शन। ऐसी प्रॉपर्टी जिसके अंदर फंक्शन सेव हो उसे हम प्रॉपर्टी नहीं मेथड कहते हैं। ऐसी प्रॉपर्टी जिसकी डाटा टाइप फंक्शन हो उसे हम मेथड कहते हैं। या मैं यूँ भी कह सकता हूँ कि ऐसा फंक्शन जो ऑब्जेक्ट से बिलोंग करे उसे हम मेथड कहते हैं। मियाओ के अंदर सेव है एक अनोनिमस फंक्शन, तो मियाओ एक फंक्शन है और मियाओ फंक्शन कैट ऑब्जेक्ट से बिलोंग करता है, तो मियाओ प्रॉपर्टी नहीं, मियाओ एक मेथड है। अनोनिमस फंक्शन के टॉपिक को अगर आप याद करें तो मियाओ नाम पड़ गया है इस अनोनिमस फंक्शन का। तो अगर मैंने मियाओ मेथड को कॉल करना है तो ऑब्जेक्ट के रेफरेंस के साथ करूँगा, तो मैं क्या लिखूँगा, कैट डॉट मियाओ। पिछली एग्जाम्पल में कैट ऑब्जेक्ट का क्लोजिंग कर्ली ब्रेस डालना भूल गया था, तो कंफ्यूज नहीं होना आपने। इस एग्जाम्पल को देखते हैं। पर्सन ऑब्जेक्ट है हमारे पास, पहले ये लाइन चलेगी, फिर ये, फिर ये, फिर ये, और चूँकि ये फंक्शन का ब्लॉक ऑफ कोड है तो ये स्किप हो जाएगा। फिर जब ये वाली लाइन चलेगी तो हम कंसोल डॉट लॉग करवा रहे हैं पर्सन डॉट स्पीक को। स्पीक मेथड है पर्सन ऑब्जेक्ट का, तो ये फंक्शन का ब्लॉक ऑफ कोड रन होना स्टार्ट हो जाएगा। सेंटेंस के अंदर हम सेव कर रहे हैं इस पूरे का रिजल्ट। पर्सन डॉट पेट, ये ऐसे ही है जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है।
पर्सन डॉट एक्शन, ये ऐसे ही जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये सारी स्ट्रिंग्स आपस में कॉन्केटिनेट होकर एक सिंगल स्ट्रिंग बनेगी और वो सेंटेंस के अंदर सेव हो रही है। फिर हम रिटर्न कर रहे हैं सेंटेंस को, और रिटर्न कहाँ होगा, जहाँ से ये स्पीक मेथड कॉल हुआ है यहाँ पर। तो कंसोल के अंदर चला जाएगा my kitty is meowing. Nested objects, nested objects का मतलब है कि एक ऑब्जेक्ट के अंदर एक और ऑब्जेक्ट हो सकता है। पर्सन ऑब्जेक्ट है, नेम प्रॉपर्टी के अंदर सेव है एक स्ट्रिंग, एज प्रॉपर्टी के अंदर सेव है एक नंबर, अपीयरेंस प्रॉपर्टी के अंदर सेव है ऑब्जेक्ट। तो ये क्या हो गया, एक ऑब्जेक्ट के अंदर एक और ऑब्जेक्ट। अब इस ऑब्जेक्ट की दो प्रॉपर्टीज़ हैं, आई कलर और हेयर कलर। अब लेट से मैंने हेयर कलर को कंसोल डॉट लॉग करवाना है, यूज़ करना है किसी भी तरह, मैं कह रहा हूँ कंसोल डॉट लॉग करवाना है, तो मैं क्या लिखूँगा, person dot appearance dot hair colour. इसका क्या मतलब हुआ कि पर्सन के अंदर अपीयरेंस के अंदर हेयर कलर जो प्रॉपर्टी है उसकी कैलकुलेटेड वैल्यू कंसोल में दिखाओ। क्रिएटिंग एन ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी, इस एग्जांपल को देखें। अगर मैं चाहता हूँ कि कैट ऑब्जेक्ट के कर्ली ब्रेसेस के क्लोज होने के बाद आगे अपने कोड में कैट ऑब्जेक्ट की एक और प्रॉपर्टी बना दूं, फॉर एग्जांपल कैट ऑब्जेक्ट की कलर प्रॉपर्टी बनाऊं, या ये कह सकते हैं कैट ऑब्जेक्ट की कलर प्रॉपर्टी को डिफाइन करना चाहूँ तो वो मैं कैसे करूँगा, सिंपली लिख दूँ कैट डॉट कलर और जो इसको वैल्यू देनी है हमने वो। नोट करेंगे यहाँ पर मैंने लेट नहीं लिखा क्योंकि असल में हम प्रॉपर्टी को डिफाइन कर रहे हैं। अब जब ये वाली लाइन रन हो जाएगी तो उसके बाद कैट डॉट कलर को हम अपने कोड में आगे कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। कंसोल डॉट लॉग करके आप चेक कर सकते हैं, जहाँ पर भी हम कैट डॉट कलर लिखेंगे उसका मतलब होगा वहाँ पर लिखा हुआ है वाइट। सपोज करेंगे कैट ऑब्जेक्ट के कर्ली ब्रेस से क्लोज होने के बाद अगर मैंने कैट ऑब्जेक्ट की कलर प्रॉपर्टी की वैल्यू अपडेट करनी है, अभी वाइट है लेट से मैंने अपडेट करके ब्राउन करनी है, तो मैं कैसे कर सकता हूँ, मैं लिख दूँ cat dot colour equals brown. तो ये लाइन चलने के बाद हम कैट डॉट कलर को जहाँ पर भी लिखेंगे उसका मतलब होगा ब्राउन।
फंक्शंस वाली वीडियो में अगर आपको याद हो तो मैंने दो चीज़ों की आपको डेफिनेशन बताई थी, मेथड्स की और नंबर मेथड्स की, लेकिन वो मैंने इनकम्प्लीट और गलत बताई थी। वो जो कुछ हमने पढ़ा था उनके बारे में कि कैसे काम करते हैं वो तो बिल्कुल ठीक था, सब कुछ ठीक था, लेकिन सिर्फ डेफिनेशंस थोड़ी सी गलत बताई थी। वो इसलिए क्योंकि हमने तब तक objects को नहीं पढ़ा था, हमें ये नहीं पता था कि मेथड्स क्या होते हैं। लेकिन अब तो आपको पता चल गया कि मेथड्स होते फंक्शन ही हैं, लेकिन ऐसे फंक्शन होते हैं जो किसी ऑब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं। तो अब हम नंबर मेथड्स को क्लियरली पढ़ेंगे कि उनको नंबर मेथड्स कहते क्यों हैं। पिछली एग्जांपल्स में कैट ऑब्जेक्ट को हमने खुद डिफ़ाइन किया था और उसके अंदर मियाओ मेथड को भी खुद डिफ़ाइन किया था। इसका मतलब यह हुआ कि कैट यूज़र डिफाइंड ऑब्जेक्ट था और मियाओ यूज़र डिफाइंड मेथड था। लेकिन फंक्शंस वाली वीडियो में अगर आप याद करें तो जहाँ पर हमने इन्हें यूज़ किया था तो क्या कहीं पर हमने मैथ ऑब्जेक्ट को डिफ़ाइन किया था? नहीं किया था। इसका मतलब यह हुआ कि मैथ एक बिल्ट इन ऑब्जेक्ट था। मैथ ऑब्जेक्ट javascript के अंदर ख़ुद से सेव होता है, हमें डिफ़ाइन करने की ज़रूरत नहीं होती। इसी तरह मैथ ऑब्जेक्ट के ये जो मेथड्स हैं ट्रंक, राउंड और रैंडम, ये क्या हैं? बिल्ट इन मेथड्स हैं। ये हमें डिफ़ाइन करने की ज़रूरत नहीं होती, ये javascript के अंदर मैथ ऑब्जेक्ट के अंदर ख़ुद से डिफ़ाइन होते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि इन्हें हम नंबर मेथड्स क्यों कहते हैं। कैट वाली एग्जांपल याद करें, मियाऊँ क्या था? एक कैट का मेथड था, मियाऊँ एक कैट मेथड था। तो इसी तरह ट्रंक मैथ मेथड है, राउंड मैथ मेथड है, रैंडम मैथ मेथड है। अब ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी कि मेथड्स और प्रॉपर्टीज़ को कैसे यूज़ किया जाता है। स्ट्रिंग मेथड्स की अगर बात की जाए तो मैंने आपको स्ट्रिंग्स वाली वीडियो में स्ट्रिंग मेथड की डेफिनेशन बिल्कुल ठीक दी थी कि ऐसे मेथड्स जिनके ज़रिए हम किसी स्ट्रिंग पर काम कर सकें उन्हें स्ट्रिंग मेथड कहते हैं। अब जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ, अगर वो बात आपको समझ में आ गई तो अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं समझ में आ रही तो मसला नहीं है, लेकिन आपने कंफ्यूज नहीं होना। वो बात यह है कि मेथड्स और प्रॉपर्टीज़ तो ऑब्जेक्ट के रेफरेंस से यूज़ की जाती हैं, लेकिन एक्स तो यहाँ पर एक स्ट्रिंग है, तो एक्स डॉट लिखने के बाद मैं किसी प्रॉपर्टी या मेथड को कैसे यूज़ कर सकता हूँ। असल में javascript ने स्ट्रिंग्स को भी इजाज़त दी होती है कि उनके साथ हम प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स को यूज़ कर सकें। इस लाइन में एक्स हमारे पास एक स्ट्रिंग है और ये लाइन चलने के बाद भी एक्स एक स्ट्रिंग ही रहेगी। लेकिन होता क्या है कि जब हम किसी स्ट्रिंग के साथ प्रॉपर्टी या मेथड को यूज़ करते हैं तो javascript खुद से एक स्पेशल टेम्प्रेरी ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देता है। उस स्पेशल ऑब्जेक्ट को हमारी स्ट्रिंग की वैल्यू पता होती है, तो वो स्पेशल ऑब्जेक्ट हमारी प्रॉपर्टी या मेथड के साथ काम करते हुए रिज़ल्ट रिटर्न कर देता है। जैसा कि यहाँ पर क्या रिटर्न होगा, वन एज अ नंबर। और रिटर्न करने के बाद ये स्पेशल ऑब्जेक्ट खुद ब खुद डिस्ट्रॉय हो जाता है। एक्स तो हमारा स्ट्रिंग थी और स्ट्रिंग ही रहेगी। चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर दें। Thank you.